नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज के क्लास में हम वर्ग पांच के गणित के पाठ भार से संबंधित कुछ समस्याओं की चर्चा करेंगे। हम लोग आए दिन वजन से संबंधित यानी भार से संबंधित समस्याओं से रूबरू होते हैं। हमें बाजार जाते हैं तो कई तरह की चीजें खरीदनी होती हैं, कई चीजें तरह की चीजें खरीदते हैं, अलग-अलग मात्रा की चीजें खरीदते हैं और फिर हम देखना चाहते हैं कि हमने कितना खरीदा, या हम कुछ, हमारे पास कुछ सामान है और हम बेच रहे हैं। मान लीजिए 10 किलोग्राम कुछ आलू है, हमने कुछ उसमें से बेच दिया तो कितना बचा, ये हमें जानना होता है। तो आइए इन्हीं तरह के, इसी तरह के प्रश्नों पर, इसी तरह की समस्याओं पर आज हम चर्चा करते हैं। तो पहला हमारा उदाहरण है, रमेश के पिताजी ने गांव के बाजार से 4 किलोग्राम 500 ग्राम आलू खरीदा। यानी आलू कितना खरीदा? 4 किलोग्राम 500 ग्राम और 2 किलोग्राम 300 ग्राम प्याज खरीदा, 2 किलोग्राम 400 ग्राम हरी सब्जियां खरीदी। उन्होंने कुल कितना सब्जी खरीदा? अब इनकी एक समस्या है कि सब्जी तो खरीदे तो कितनी सब्जी खरीदे। तो आइए हम लोग जोड़ के देखते हैं। कॉलम में लिख के हम लोग जोड़ते हैं, ऊपर किलोग्राम और इधर ग्राम। तो आलू हमारा है 4 किलोग्राम 500 ग्राम, प्याज है 2 किलोग्राम 300 ग्राम, हरी सब्जी है 2 किलोग्राम और 400 ग्राम। तो आइए इधर से जोड़ते हैं पहले ग्राम को, शून्य शून्य शून्य, ये हो गया शून्य, ये फिर यहां भी शून्य, यहां 5 और 3 8 और 4 12। तो यहां हम देख रहे हैं कि हमारा ग्राम कितना हो गया, 1200 ग्राम। लेकिन हम लोग जानते हैं कि 1000 ग्राम का 1 किलोग्राम होता है। चलिए इसको हम लोग इधर देखते हैं फिर से, दो सौ, बारह सौ ग्राम, इसको हम लिख सकते हैं 1000 ग्राम जोड़ 200 ग्राम।
तो ये 1000 ग्राम का हो गया हमारा एक किलो ग्राम और ये हो गया 200 ग्राम। तो ये 1200 ग्राम आ, को हम कितना लिख सकते हैं? एक किलोग्राम 200 ग्राम। तो यहाँ हम ग्राम के नीचे 200 लिखते हैं और ये जो एक किलो है वो इस तरफ़ आ जाएगा किलोग्राम में। तो अब हम देखते हैं चार और दो छह और दो आठ, और इधर से एक किलोग्राम आया था तो ये हो गया नौ। तो कुल सब्ज़ी तो कुल सब्ज़ी हो गए हमारे नौ किलोग्राम और 200 ग्राम। अब हम एक दूसरा सवाल लेते हैं और यह है घटाव से संबंधित। घटाइए 11 किलोग्राम 300 ग्राम में से 900 ग्राम। तो कॉलम में हम लोग लिखते हैं ऊपर किलोग्राम, इधर ग्राम, किलोग्राम के नीचे यहाँ लिखे 11 किलोग्राम और ये 300 ग्राम, और इससे घटाना है 900 तो ग्राम के नीचे 900 लिखे, किलोग्राम इधर नहीं है तो यहाँ हमने शून्य लिखा है। तो आइए देखते हैं कि ये आ, किलोग्राम वाला घटाव का जो प्रश्न होता है किस तरह से हल करते हैं। अरे यहाँ क्या देख रहे हैं कि ऊपर 300 है नीचे 900, तो 300 से 900 कैसे घटेगा? 300 तो छोटा है। तो हम लोग क्या करेंगे, आ, ये 11 किलोग्राम हमारा है हमारे पास किलोग्राम, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 10 किलोग्राम जोड़ 1 किलोग्राम, और ये होगा 10 किलोग्राम जोड़ 1 किलोग्राम को हम लोग लिख सकते हैं 1000 ग्राम में। तो ये हो गया 10 किलोग्राम 1000 ग्राम। तो इस 11 को हम लोग बदल दिए 10 किलोग्राम और 1 किलोग्राम, यानी 10 किलोग्राम और 1000 ग्राम। वह 1000 ग्राम इधर आ गया तो ये कितना हो गया, 1000 ग्राम जोड़ 300 ग्राम, ये हो गया हमारा 1300 ग्राम। तो अब 1300 से 900 तो घट सकता है ना, तो आइए घटाते हैं, शून्य से शून्य शून्य, शून्य से शून्य शून्य और 13 से 9 4।
ये हमने सिर्फ समझने के लिए यहां लिखा था, अब इसे हटा दे रहे हैं। तो यहां तो हमने 10 किलोग्राम कर दिया था ना, एक किलोग्राम इधर आ गया, तो यहां बच गया कितना, 10 किलोग्राम। तो 10 किलोग्राम से शून्य घटाएंगे तो ये आ गया 10। तो हमारा उत्तर आ गया 10 किलोग्राम 400 ग्राम। तो घटाव की क्रिया में हम लोग इस तरह की सावधानी रखेंगे जो अभी हमने देखा। अब हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। नव वर्ष के लिए छह व्यक्ति जलेबी खरीदने गए। प्रत्येक व्यक्ति ने दो किलोग्राम 250 किलोग्राम, दो किलोग्राम 250 ग्राम जलेबी खरीदा। बताइए कुल कितनी जलेबी खरीदी गई। स्पष्ट रूप से यह प्रश्न गुना से संबंधित है, तो आइए इसे हल करते हैं। कुल जलेबी बराबर छह व्यक्तियों का था और कितना खरीदा था, दो किलोग्राम प्रत्येक व्यक्ति ने 250 ग्राम। एक व्यक्ति ने खरीदा खरीदा था दो किलोग्राम 250 ग्राम, तो छह व्यक्ति ने कितना खरीदा, छह गुना। तो अब इसका गुना हम लोग किस तरह से करते हैं, दोनों की इकाई अलग है, ये किलोग्राम में है, ये ग्राम में है, तो हम लोग पहले इस पूरे को ग्राम में बदल देते हैं। तो दो किलोग्राम 250 ग्राम कितना होगा, यहां पर अलग से हम लोग कर लेते हैं रफ में, दो किलोग्राम 250 ग्राम। तो ये दो किलोग्राम का अर्थ हो गया 2000 ग्राम और ये जोड़ 250 ग्राम, तो ये हो गया हमारा 2250 ग्राम। ये हमारा बदल गया दो किलोग्राम 250 ग्राम, ये बदल गया 2250 ग्राम में। तो यहां हम लिख देते हैं 2250, ये पूरा क्या हो गया, ग्राम हो गया। आइए अब गुना करते हैं। छह से शून्य किए तो ये हो गया हमारा शून्य, छह पचे तीस का शून्य, हाथ में रहा तीन, छह दूना बारह और तीन पंद्रह का पांच, हाथ में रहा एक, छह दूनी बारह और एक तेरह। फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। छह से शून्य किए तो शून्य, छह पचे तीस का शून्य, हाथ में रहा तीन, छह दूनी बारह और तीन पंद्रह का पांच, हाथ में रहा एक, छह दूनी बारह और एक तेरह, इतने ग्राम, कुल इतने ग्राम हो गए।
तो इसे हमें किलोग्राम और ग्राम में बदलना होगा। तो 13,500 ग्राम में कितने किलोग्राम हो गए और कितने ग्राम हो गए? तो हम लोग जानते हैं कि 1000 ग्राम के एक किलो होते हैं, तो ये 13,000 हैं, तो यानी 13 किलोग्राम, 500 ग्राम, 500 ग्राम। तो ये कुल जलेबी हमारा हो गया 13 किलोग्राम 500 ग्राम। तो गुना के प्रश्न हम लोग इसी तरह से हल करेंगे। जब किलोग्राम और ग्राम में दिया होगा तो उसे एक इकाई में अर्थात ग्राम में बदल लेंगे और इस तरह से हम लोग फिर अंत में पुनः फिर हम लोग किलोग्राम और ग्राम में उसे कन्वर्ट कर देंगे। एक और प्रश्न लेते हैं। 75 किलोग्राम 750 ग्राम चीनी तीन समान वजन की पैकेटों में रखना है, प्रत्येक पैकेट का वजन कितना होगा? अर्थात 75 किलोग्राम 750 ग्राम को तीन बराबर बराबर भागों में बांटना है। स्पष्ट रूप से यह प्रश्न भाग से संबंधित है, लेकिन यहां एक समस्या नजर आ रही है कि ये किलोग्राम है, ये ग्राम है, तो हमें इसे ग्राम में बदलना होगा। आइए देखते हैं कैसे ग्राम में बदलते हैं। 75 किलोग्राम 750 ग्राम, तो ये 75 किलोग्राम था तो इसे हमने 1000 से गुना किया तो ये ग्राम में बदल गया और ये 750 ग्राम तो है ही। तो 75 गुना 1000 हो गया 75,000 ग्राम और ये 750 ग्राम, तो इसे हमने जोड़ दिया तो ये हो गया 75,750 ग्राम। अब इस 75,750 को हम तीन से भाग देते हैं, तो आप स्वयं से भाग देंगे तो भाग देने के बाद हमारा आता है 25,250, अर्थात प्रत्येक पैकेट कितने का ग्राम का होगा? 25,250 ग्राम। 25,000 और 1000 में एक किलोग्राम, 1000 ग्राम में एक किलोग्राम, तो ये हो गए 25 किलोग्राम और 250 ग्राम। आज के इस क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ा? किलोग्राम ग्राम के जोड़, इनके घटाव, इनके गुना और इनके भाग। आशा है कि आ, हमने जो प्रश्न हल किए और जो हमने स्पष्ट किया आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। बाकी जो शेष प्रश्न रह गए हैं उन प्रश्नों को आप स्वयं बनाएं। आप अपनी पुस्तक में देखें कौन-कौन से प्रश्न हैं।
अपने जो भी पुस्तक आपके पास है वर्ग पाँच की गणित की, उससे इस पाठ के जो भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को आप बनाएं। कहीं दिक्कत होता है तो आप उसे अपने शिक्षक शिक्षक से भी पूछ सकते हैं और इस वीडियो के कमेंट में भी वो प्रश्न आप डाल सकते हैं। धन्यवाद।